नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कृतिका। आप देख रहे हैं NEWSONE11। झारखंड के प्रोजेक्ट भवन में मुख्यमंत्री Hemant soren ने कहा कि पूरे प्रशासन की नजर राज्य पर है। Hemant soren ने कहा कि पीएम से चर्चा करेंगे। उन्होंने कहा कि चर्चा के बाद क्या कुछ निकलकर सामने आता है, उसके बाद राज्य सरकार को आगे का निर्णय लेने में आसानी होगी। सीएम ने कहा कि हमने अपना होमवर्क किया है, लेकिन भारत सरकार का क्या निर्देश आता है सुन लेने के बाद ही निर्णय लेने में आसानी होगी। हम लोगों ने अपना होमवर्क किया है, लेकिन उसे केंद्र सरकार के निर्णय आने तक स्थगित रखा है। Hemant soren ने कहा कि बहुत सारी बातें हैं जिस पर कल चर्चा होगी। धार्मिक स्थलों को लेकर भारत सरकार का गाइडलाइन पहले से है। श्रावणी मेला और रथ यात्रा को लेकर पहले स्थिति का जायजा लेंगे, क्योंकि राज्य में कोरोना का उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। उन्होंने कहा कि हम लोगों ने तो कोरोना से निपटने का व्यक्तिगत तरीका अपनाया है। राज्य में जो प्रवासी आए हैं उनमें से कुछ कोरोना मरीज भी मिले हैं, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि जिस तरह से कोरोना संक्रमण बढ़ रहा है उसकी गति हम हमारी नज़र है और मरीज रिकवर भी हो रहे हैं। सीएम ने कहा कि उसी को देखते हुए कैसे क्या किया जाए उसे प्राथमिकता के साथ किया जाएगा। उन्होंने कहा कि दूसरे राज्यों में स्थिति बुरी हो चुकी है, ऐसे हालात में राज्य में ना आए, उस निर्णय के साथ आगे बढ़ेंगे और आगे कड़े कदम उठाने की जरूरत पड़ेगी तो वह उठाएंगे, उसमें कोई सुविधा नहीं होगी। संक्रमण के बीच आज से कुछ नई चीजों पर छूट का फैसला लिया जा सकता है। कपड़े और जूते की दुकान के साथ-साथ सैलून खोलने को लेकर आज मुख्यमंत्री Hemant soren कोई निर्णय ले सकते हैं। सीएम ने इस बात के संकेत देते हुए लॉकडाउन को लेकर राजधानी रांची में उच्च स्तरीय बैठक के बाद मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ होने वाली मुख्यमंत्रियों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान लॉकडाउन की गाइडलाइंस पर चर्चा होगी। इसके बाद की स्थिति के अनुसार फैसला लिया जाएगा। सोरेन ने कहा कि सरकार ने इसके लिए तैयारियां कर ली है। मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार इस बाबत होमवर्क कर रही है। इसके अलावा देवघर के श्रावणी मेला को लेकर भी सीएम ने स्थिति स्पष्ट करेंगे। उन्होंने कहा कि भारत सरकार ने इस संदर्भ में निर्देश दे रखा है। कोरोना वायरस के संक्रमण की रोकथाम और लॉकडाउन को देखते हुए राज्य सरकार स्थिति के अनुसार इस पर फैसला करेगी। इससे पहले राज्य में कोविड 19 महामारी की स्थिति को लेकर स्वास्थ्य सचिव ने चिंता जताते हुए कहा कि अगर यही रफ्तार रही तो अगले 15 दिनों में झारखंड में कोरोना मामलों की संख्या 5000 से ऊपर पहुंच सकती है। सोमवार को प्रोजेक्ट भवन में संयुक्त प्रेस वार्ता के दौरान स्वास्थ्य सचिव ने यह बात कही। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के बाद छह दशमलव उनासी लाख से ज्यादा प्रवासी मजदूर झारखंड लौटे हैं। राज्य में अभी तक कोरोना पॉजिटिव के कुल संख्या एक हजार सात है, जिसमें 850 एक्टिव केस है। वहीं 905 लोग ठीक भी हुए हैं। अभी तक 1477 श्रमिक कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। ऐसे में विभाग का आकलन है कि अगर यही रफ्तार रही तो 15 दिनों में प्रदेश में कोरोना मामलों की संख्या में बढ़ोतरी होगी। बिहार झारखंड की तमाम खबरों के लिए बने रहे NEWSONE11 के साथ। नमस्कार।
बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।